एनडीआरआई में वर्ष 1955 में स्थापना के बाद से पशुओं पर काफी शोध किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि एनडीआरआई में स्थित जलवायु प्रतिरोधी पशुधन अनुसंधान केंद्र में वैज्ञानिक जहां लगातार पशुओं पर प्रयोग कर रहे हैं कि जिस तरह से वातावरण में बदलाव हो रहा है उससे पशुधन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इसी कड़ी में एक और शोध करते हुए एनडीआरआई करनाल में अब रोज सुबह और शाम गायों को सुनाने के लिए संगीत और भजन की धुन बजाई जाती है। इस बारे में डॉक्टर आशुतोष ने कहा कि काफी समय पहले सुना था कि गायों को संगीत एवं भजन काफी पसंद होते हैं। जब ये विधि अपनाई गई तो उसका परिणाम काफी अच्छा निकला। संगीत की तरंगें गाय के मस्तिष्क में ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स को सक्रिय करेंगी और गायों को दूध देने के लिए प्रेरित करेंगी। उन्होंने कहा कि देसी गायों की नस्लों पर अलग अलग प्रकार के प्रयोग किए जा रहे हैं, जिससे दूध की उत्पादकता को बढ़ाया जा सके। जानकारी देते हुए वैज्ञानिक डॉक्टर आशुतोष ने बताया कि जिस तरह से पशु को एक ही जगह पर बांध कर रखते हैं तो वह तनाव में आ जाता है और ठीक तरह से व्यवहार नहीं करता। उसी को लेकर हमारे यहाँ पर एक research चल रही है जिसमें पशु अपने आप को रिलैक्स फील करता है। डॉक्टर आशुतोष ने एक उदाहरण के तौर पर कहा कि जिस प्रकार हम किसी व्यक्ति को एक कमरे में बंद कर देते हैं और काफी समय बाद उस कमरे को खोलते हैं तो वह व्यक्ति तनाव में चला जाता है। उसको तनाव से मुक्त करने के लिए किसी अलग अलग स्थान पर ले जाते हैं। ठीक उसी प्रकार हमें पशुओं को भी तनावपूर्ण रखना होगा। हमने पशुओं को तनाव मुक्त रखने के लिए संगीत और भजन का सहारा लिया है।
किसान भाइयों की जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा कि ये जो प्रोजेक्ट है ये जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। अब पूरे देश व्यापी एक ये प्रोजेक्ट परियोजना है निकरा, जिसमें जलवायु प्रतिरोधी जो एग्रीकल्चर सिस्टम है वो हमें डेवलप करना, क्योंकि आप देख रहे हैं कभी भूकंप आ रहा है, कभी ग्लेशियर फट रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, तो उसका इफेक्ट जो है वो हर एक उस पे आएगा, मानव पे भी आएगा, जीव जंतुओं पे भी आएगा। तो उसी दिशा में एक प्रयास है हमारा कि जो हमारा गोधन है या जो हमारे दुधारू पशु हैं उनका रखरखाव इस चेंजिंग क्लाइमेट में किस तरह से किया जाए। तो उसी कड़ी में हमने अपने जो देसी पशु हैं, जो हमारे पुराने एक्सपेरिमेंट हैं, उसमें भी हमने ये पाया कि ये वेल एडप्टेड हैं। तो इनकी चार महीने के जो बच्चे हैं, हमने बछड़ियाँ खास तौर से साहिवाल नस्ल की, वो लेकर के उनको अपनी विधि से, यानी कि जो क्लाइमेट रेजिलियंस और उनके ऊपर कोई ज़्यादा स्ट्रेस वाला सिस्टम ना रहे, उसी हिसाब से हमने इनका हाउसिंग सिस्टम, इनका मैनेजमेंट और इनका खान पान उसी दिशा में हमने निर्धारित करके और उसमें हम शोध कर रहे हैं। और इन शोधों में हम अलग अलग तरीके के जो पैरामीटर हैं उसमें एंडोक्राइन यानी हार्मोन्स भी नाप रहे हैं, अलग अलग तरह के हम घास भी दे रहे हैं, प्लान ऑफ न्यूट्रिशन भी हमने अलग अलग किया हुआ है, तो उस हिसाब से हम इसमें देख रहे हैं। और इसके साथ साथ वेदों पे आधारित और हमारे जो पुरातन ज्ञान है और जो हमारी गौशालाओं में जो अलग अलग कार्य हो रहे हैं उनके अध्ययन के लिए भी साइंटिफिक वे में हमने शुरू किया है, जिसमें एक म्यूज़िक का इफेक्ट भी जो है वो बहुत ही अच्छा मिला हमें, क्योंकि हमारा जो तात्पर्य है वो ये है कि चाहे हम उसको नहला करके, चाहे हम उसको सर्दी से बचा करके, चाहे पौष्टिक आहार दे करके और चाहे अन्य तरीकों से हम उस जानवर को स्ट्रेस फ्री रखना चाहते हैं। और हमने ये पाया कि जो बांसुरी का म्यूज़िक है, दूसरे म्यूज़िक के अलावा तबला है, सितार है, गिटार है, उनके अलावा हमें इसमें ज़्यादा अच्छा वो लगा। लेकिन कुछ हम इसके बारे में जब हम इसके स्ट्रेस हार्मोन नाप लेंगे तो एक कंक्रीट तौर पर हम कह पाएंगे कि वास्तव में इसका इफेक्ट आया है या नहीं आया। लेकिन अगर सरसरी तौर पे देखा जाए, जिस दिन हम ये म्यूज़िक बंद करते हैं तो इनका जो फीड इनटेक है और इनका जो बेचैनी का लेवल है वो थोड़ा सा बदल जाता है। तो हमने ये चीज़ उसको देखा है।
ये छोटे बच्चे हैं, हीट में कब तक आते हैं? एक साल से साल से पहले?
ज़्यादातर जो हमारे देसी पशु हैं, भैंसे हैं या देसी पशु हैं, देसी पशु का मतलब जिनकी पीठ पर ढांट होती है, हम्प होता है, तो ये हमारे भारतीय नस्ल के पशु हैं, भारत उपमहाद्वीप के। तो इन पशुओं में जो ज़्यादातर है ढाई से तीन साल के उम्र में आता है, क्योंकि इनका ग्रोथ रेट भी कम है, क्योंकि रखरखाव ठीक नहीं है, किसान भाई पेट में कीड़ों पे ध्यान नहीं देते, इनके पौष्टिक आहार नहीं देते। किसान भाइयों का जो मेन उद्देश्य होता है वो दूध उत्पादन होता है। तो जो गाय या भैंस एक बार ब्याह गई उसको तो सब कुछ मिलेगा, और जो ग्रोइंग में है उसको कुछ नहीं मिलेगा। तो इस चक्कर में वो ढाई से तीन साल जो है तक बछड़ियाँ ले जाती हैं, और किसान भाई जो है तकरीबन मेरे हिसाब से एक साल तक उनकी फ्री सेवा ही करते रहते हैं, जबकि वो पौने दो, दो साल की उम्र तक अगर पौष्टिक आहार, अच्छा खान पान और अच्छी तरह से आप उसको रख रहे हो स्ट्रेस फ्री कंडीशन में, तो वो डेढ़ से पौने दो साल की उम्र में फर्स्ट हीट में आ सकती है और दो हीट मिस करके उसको सर्विस दी जा सकती है, तो वो एक अच्छी दूध उत्पादक गाय बन सकती है।
सर, एक चीज़ और सामने आई है कि आपने कोई ग्रास है, वो असम ग्रास, वो क्या है?
एक हमने प्रयास किया है, क्योंकि जैसे जैसे जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो कुछ एरियाज में जो काम पहले फसल होती थी अब वो नहीं हो पा रही है, अगर होती भी है तो उसका उतना उत्पादकता नहीं रहती। तो इसमें जो मेरा खुद का तजुर्बा है और जो मैंने डाटा एनालाइज किया है उसमें हमें ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है क्लाइमेट चेंज से। अगर एक जगह का क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो जो दूसरी जगह है, यानी कि अगर गर्मी बढ़ रही है तो जो गर्म प्रदेश का चारा है या उसकी अलग अलग वैरायटीज़ हैं, उसको इधर शिफ्ट किया जा सकता है, तो वो हो सकता है, उसके ऊपर हम अध्ययन कर रहे हैं। तो इसी कड़ी में हमने रेमी नामक एक घास होता है, घास तो नहीं कहेंगे, पत्तेदार झाड़ी नुमा होता है, और उस वो डुअल पर्पज़ है, उसके दो पर्पज़ हैं। एक तो पत्ती जो है उसकी, अगर आप 15 से 20 दिन के अंदर अंदर उसको बरसीम की तरह काट लेते हैं तो वो 20 से 25, यहाँ तक कि कई जगह तो 25 से 30 परसेंट प्रोटीन, यानी एक किलो अगर आप वो दे रहे हैं तो तकरीबन 250 से 300 ग्राम आप प्रोटीन खिला रहे हैं पशु को, जो कि बहुत ज़रूरी है। और प्रोटीन बहुत महंगा पार्ट है कंसंट्रेट मिक्स का। तो हमने उसको ट्राई किया और जब ये पशु चार महीने की उम्र के थे, अवस्था के थे, तब से हमने इनको एक किलो रेमी की पत्तियां पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर कटी हुई खिलाना शुरू किया और हमें इसमें जो ग्रोथ रेट मिला इनका वो साढ़े चार सौ से लेकर के आठ सौ, सवा आठ सौ ग्राम तक मैक्सिमम मिला है। और इसका अगर हम औसत देखें तो साढ़े छः सौ से साढ़े सात सौ ग्राम पर डे जो है इसमें शारीरिक वेट जो है इनका बढ़ा है और उसमें हमें बहुत ही अच्छा एक तजुर्बा हुआ है। और इसके साथ साथ हम इसमें ग्रोथ हार्मोन और अलग हार्मोन की स्टडी करके तभी कुछ एक कंक्रीट नतीजा आपको बता सकते हैं।
किसान कैसे इसको रम्मी की जो फसल आपने कही है ग्रास?
रेमी की फसल जो है वो चारों तरफ से हर लिहाज से किसान के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी। अगर मैं इसकी पत्तियों की यील्ड की बात करूं, 15 से 20 दिन के बाद अगर आप इसको काटते हैं तो आपको आश्चर्य होगा कि इसका जो टोटल यील्ड पर एकड़ है वो तकरीबन 2200 से 2600 क्विंटल आ सकता है, जो कि किसी भी पशु चारे में उपलब्ध नहीं है। दूसरा, अगर आप इसको 15 से 20 दिन तक नहीं काट पाए तो इसको 40 से 60 दिन के बीच में अगर आप काटेंगे, जब ये साढ़े चार पाँच फुट की हो जाएगी तो ये रेशा भी पैदा करती है और इसका जो रेशा है वो सबसे कठोर, नरम और सबसे मजबूत रेशा है जो भी आज वनस्पति पृथ्वी पर उपलब्ध है। उससे जो मजबूत है कोई रेशा नहीं है। और इस रेशे का काफ़ी उत्पादन मेघालय, आसाम उधर होता है और वो लोग इससे कपड़े बनाते हैं और विभिन्न प्रकार के आइटम्स जो हैं, तो किसान की प्रगति में ख़ास तौर से इस एरिया में जहां हम पानी सिंचाई कर सकते हैं, उसमें ये कपास के एवज में, कपास के एवज में एक बहुत बढ़िया रेशा प्रदान करने वाला हो सकता है और किसान की आय भी बढ़ा सकता है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।